हलो एन वेलकम फ्रेंट्स आए जानते हैं कि टैली यार्पी 9 में हम क्रेडिट लिमिट कैसे तैय कर सकते हैं यानि कोई हमारी पार्टी है जिसको हमने बहुत सारा माल उधार बेच दिया और हम चाहते हैं कि हम बहुत ज्यादा उधार ना बेचे एक उसकी लिमिट हो जाए कि यहीं तक हम उधार देंगे उसके बाद का उधार अगर हम दें तो हमें एरर मैसेज सेंड हो जाए तो ऐसा हम कैसे कर सकते हैं इसी की बात करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले हम क्या करते हैं एक लेजर बना लेते हैं हाला कि मर्पस पहले से डेटर सपार्टी का लेजर भी बना हुआ है लेकिन हम एक नया डेटर का लेजर बनेंगे तो यहां पर आते हैं और यहां से हम लेजर क्रिएट कर लेते हैं ठीक है और यहां पर मैं लिखता हूं कस्टमर राम और यह हमारा customer है यानि कि यह data party होगी तो express करेंगे sundry data के group में इसे हम रखेंगे तो यहाँ पर data party का laser हमने create कर लिया और यहाँ पर देख सकते हैं यह maintain balance bill by bill यह option activate है और यहाँ पर आ रहा है default credit period ठीक है और यहाँ पर आ रहा है credit limit तो यहाँ पर हमें limit को set करना होगा ठीक है कि कितना हम limit इसको दे सकते हैं जैसे माली जी मैंने यहाँ पर set कर दिया कि हम 15,000 से ज़्यादा का माल उधार में इसे नहीं बेचेंगे ठीक है तो यहाँ पर आ गया और interface करके और यहाँ पर address आप डाल सकते हैं मैं डाल देता हूं यहाँ पर address यह हमने address डाल दिया, interface किया और अब इसको accept करा लेंगे पिन कोट डाल करके और इसको मैं accept करा रहा हूं यह हो गया accept ठीक है आईए अब चलते हैं देखते हैं sales voucher में किसकी entry हम कैसे करेंगे तो sales voucher में जाने के लिए आपको f8 press करना है यहाँ से function बटन f8 press किजिए आजाएंगे sales voucher में यहाँ पर जो reference नमबर है वो डाल दिया हमने अब यहाँ पर जो हमने party का नाम दिया था वो क्या था यहाँ पर देख सकते हैं customer के नाम से हमने दिया था और customer राम तो यह यहाँ पर customer राम शो हो रहा है यह अंटर प्रेस कर लेते हैं और यहाँ पर आकर के और इसको अभी accept करेंगे हम तो यह हमारा customer राम आ गया और यहाँ पर देख सकते हैं क्रेडिट लिमिट आ रहा है 15,000 रुपए यह ध्यान दीजेगा यहाँ पर इसी चीज के लिए वीडियो मैंने क्रेडिट किया है कि क्रेडिट लिमिट कैसे सेट करेंगे ठीक है अब यहाँ पर आ जाएगा सेल्स अकाउंट का लेजर बनाना मैंने आपको बताया था अकर को नहीं आता है तो अल्ट के साथ सी प्रेस कीजिए और इसे अंडर सेल्स अकाउंट में रखेंगा यहां पर सेल्स अकाउंट लिख दीजे और इसे अंडर सेल्स अकाउंट में रखेंगा मैरे पास पहले से बना हुआ है बाहर आता हूं और यहां पर ऐस जैसे प्रेस हम सेल करते हैं तो यहां से प्रोसेसर हमने ले लिया और माल लीजे कि प्रोसेसर के बारा आइटम हम और एक आइटम की कॉस्ट जो है हमने 5000 रखी हुई है ठीक है और 5000 रखने के बाद यह 6000 रुपए हम इसके जगह मैं एक काम करता हूं यह 12 का quantity नहीं ले करके चुकि आपको क्रेडिट लिमिट के भी बारे में बताना है तो यहां पर वन ही ले लेता हूँ और यह वन जो है accept कर लेगा चुकि 5,000 रुपए है तू भी accept कर लेगा क्योंकि हमने credit limit कितना रखा है 15,000 रखा है ठीक है मैं यहाँ पर 3 करता हूँ quantity हमने 3 किया तो यहाँ पर आजाएगा total 15,000 रुपए ठीक है अब यहाँ से डी प्रेस करता हूँ और यह computer desktop है HP का इसे आते हैं ठीक है इसे हम बेचना चाहते हैं तो अब देखिए यहाँ पर 38 pieces हाला कि हमारे पास मौझूद है हम एक ही desktop sell कर रहे हैं यहाँ से और यहाँ पर जैसे ही हमने sell करने की कोशिश करी है तो यहाँ पर accept तो हो गया है लेकिन आप देखिएगा कमाल यहाँ से cgst sgst भी लगा लेते हैं य इवे बिल को नो करता हूँ अभी न्यू रेफरेंस रहेगा यह नया बिल है ठीक है और एंटरपेस किया हमने आप देखिए यहाँ पर क्या मैसे जा रहा है क्रेडिट लिमिट और ऑफ राम एकसीड यानि कि यहाँ पर मैसेज यह शो कर रहा है कि राम को आप 15,000 से जादे का उधार माल नहीं बेच सकते यह उधार माल बेचा जा रहा है ठीक है तो यहाँ पर यह शो कर रहा है कि आप इससे ज्यादा मतलब 15,000 से ज्यादा का माल उधार नहीं बेच सकते अगर बात करें अगर मैं यह computer desktop हटा देता हूं और अब देखिए यही चीज यह देखिए रुपे आ रहा है यहां पर मैं काम करता हूं इसको भी यहां से दो पीसे कर लेता हूं अब देखिए यह बहुत ही असानिक साथ एकसेप्ट कर लेगा यह देखिए इसको new reference और यह देखिए यह एकसेप्ट कर लिया इसने तो अभी हम चलते हैं इसको डिस्प्ले में एक ब जलने लगीगा ठीक है अब बहुत लोगों का यह भी सवाल होता है कि आप PDF में कैसे सेफ करते हैं इसके लिए एक अलग से वीडियो में बना दूंगा मैं आप ए ग्रेडिट के नाम से इसे सेफ कर रहा हूं डेक्स टॉप ठीक है यह ओके किया हमने और आई चलिए देख ल में डाल रखा है अक्टिवेट कर रखा है तो इस तरीके से आप क्रेडिट लिमिट सेट कर सकते हों